हेलो, आप देख रहे हैं self Gyan और आज हम डिस्कस करेंगे कि ignou की re registration और एडमिशन की लास्ट डेट है। अगर अभी तक नहीं किया है तो कर लो, अदरवाइज आपकी जो ड्यूरेशन है वो बढ़ जाएगी। तो चलो शुरू करते हैं। तो re registration की जो लास्ट डेट है वो थर्टी फर्स्ट january है, तो दो दिन बाकी है, आप अपना re registration कर ले, अदरवाइज आपकी ड्यूरेशन बढ़ जाएगी। जिनको जो है जून में छः महीने में जो है re registration करना पड़ता है, जो सेमेस्टर वाइज प्रोग्राम है उनका जो है january से लेकर जून तक का तो जो है उनका हो जाएगा अभी, और जिनका ईयरली है वो january से लेकर दिसंबर session तक का उनको re registration करना है। तो आपको ये डाउट नहीं होना चाहिए कि मैं तो अभी एग्ज़ाम नहीं दिए हैं, मेरे सेमेस्टर के एग्ज़ाम नहीं हुए हैं, तो अभी re registration करना है या नहीं करना है। करना है। देखो थर्टी फर्स्ट january re registration की और एडमिशन की लास्ट डेट है। जिनका, जिन्होंने जो है जुलाई में एडमिशन लिया था सेमेस्टर प्रोग्राम में, जु, जुलाई से जून तक जो है उनका, जुलाई से लेके दिसंबर तक उनका session कंप्लीट हो गया है, उसके एग्ज़ाम हो जाएंगे अभी फरवरी लास्ट ईयर जब भी होंगे तो ठीक है। तो लेकिन जो अगला session है आपका january से लेके जून 2022 तक का, उसका आपको registration करना है। सेम जो है जो ईयरली स्टूडेंट है जैसे B A, B com G, B S C G, M A, तो उनका जो session है वो जिन दिसंबर तक, दिसंबर 2021 तक अगर उनका एंड हो गया है तो january से लेके उनको दिसंबर 2022 तक का re registration करना है एक साल का, चाहे उन्होंने एग्ज़ाम दिया है या नहीं दिया है। अगर आप इसको re registration को नहीं करोगे तो आपकी ये डेट निकल जाएगी, तो फिर आप re registration कर पाओगे जुलाई 2022 में। तो जुलाई 2022 में जब आप एडमिशन लोगे तो ये जो छः महीने का आपकी ड्यूरेशन में आपके कोर्स के अंदर गैप आ जाएगा। तो आप अगर आपका कोर्स दो साल में कंप्लीट होना था या तीन साल में कंप्लीट होना था तो थ्री एंड हाफ हो जाएगा। अगर आपका दो साल में कंप्लीट होना तो टू एंड हाफ हो जाएगा। तो फिर आपका जो जब जुलाई में आप इसका एडमिशन लोगे, दोबारा re registration करोगे जुलाई 2022 में, तो उसके छः महीने बाद आपके उस सेमेस्टर का एग्ज़ाम होगा। और जो अगर अभी एडमिशन लोगे तो उसका सेमेस्टर का एग्ज़ाम होगा आपका जुलाई, जून में हो जाएगा या जुलाई में हो जाएगा बाईस के अंदर। और जो ईयरली है अगर अभी एडमिशन लेते हैं january 2022 में तो उनका दिसंबर के अंदर 2022 के अंदर उनका एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएगा। तो आपकी ड्यूरेशन ना बढ़े तो इसलिए आपको re registration करना है। यहाँ पे क्लिक करके प्रोसीड फॉर re registration पे आगे बढ़ जाना है। और आपको यूज़र आईडी पासवर्ड आपने बनाया है तो ठीक है, अदरवाइज़ जो है जैसे इस पर आप प्रोसेस करोगे तो आपके सामने एक पोर्टल खुलेगा और आपने अगर यूज़र आईडी और पासवर्ड याद है तो ठीक है, अदरवाइज़ न्यू registration पे क्लिक करके जो फॉर्मेलिटी है वो पूरी कर लेना और अपना एक यूज़र आईडी पासवर्ड बना लेना। फिर बनाने के बाद यहाँ पे दोबारा जो है यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के कैप्चा कोड डाल के लॉगिन करना। लॉगिन करने के बाद अपना सेमेस्टर के जो कोड है वो सेलेक्ट करना और ऑनलाइन फ़ी पेमेंट कर देना, तो आपका re registration हो जाएगा। सेम जो है एडमिशन की भी लास्ट डेट जो है वो थर्टी फर्स्ट है, तो थर्टी फर्स्ट january तक जिनको नया एडमिशन लेना है वो ले सकते हैं। और मैं आपको बता दूं जो एससी और एसटी के स्टूडेंट हैं उनके लिए एक प्रोग्राम बिल्कुल फ्री है, जैसे बीए, बीकॉम, बीएससी कुछ कोर्सेज हैं जो बिल्कुल फ्री है, उनको कुछ भी पे नहीं करना, बस अपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगाने हैं, फ़ोटोग्राफ, सिग्नेचर और टेंथ और ट्वेल्थ के जो क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट है वो लगाने हैं और बस उनका एडमिशन हो जाएगा, क्योंकि उनकी जो है फ़ीस नहीं लगती है। बाकी जो है उसकी फ़ीस जो होती है बाकी उनकी सबकी लगती है। ignou के अंदर फ़ीस बहुत कम है, बुक्स आपको फ्री मिलती हैं। तो आप जो है एडमिशन अगर लेना चाहते हैं तो टाइम से अपना एडमिशन ले लें। अगर फिर भी आपको कोई इश्यू आता है तो नीचे एक व्हाट्सएप नंबर है, कमेंट कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। Thank you.